Welcome to all, myself Dr Haren. आज का जो हमारा लेक्चर है वो Phylum Mollusca living organisms है, Part-II है, जिसमें हम डिस्कस करेंगे 6 living organisms के बारे में, Doris, Unio, Patella, Pinctada, Sepia और Nautilus के बारे में। और इस, इन 6 living organism को हम क्लासीफाई भी करेंगे और ये क्लासिफिकेशन हम Invertebrates Zoology जो बुक है उन उसके अकॉर्डिंग करेंगे। ये बुक का जो एडिशन है ये Seventh edition है, जिनके ऑथर है Ruppert, Fox और Barnes. जो हमारा सबसे फर्स्ट living organism है ये हमारा Doris है, जिसको हम कॉमनली क्या है sea lemon भी बोलते हैं। अगर हम इसका क्लासिफिकेशन करें तो फाइलम हमारा मोलस्का है। मोलस्का में जो living organism की बॉडी होती है वो सॉफ्ट होती है, अनसेगमेंटेड होता है, शेल प्रेजेंट होता है और फुट प्रेजेंट होता है। और क्लास की अगर हम बात करें, क्लास हमारा गैस्ट्रोपोडा है और गैस्ट्रोपोडा क्लास में जो विसरल जो मास होता है हमारा ये ट्विस्टेड होता है 180 डिग्री में। और जो जीनस हमारा है इसे हम Doris कहते हैं, Doris को हम sea lemon कहते हैं, जैसे हम डिस्कस कर चुके हैं। अगर हम हैबिट और हैबिटेट की अगर हम बात करें तो ये ज़्यादातर जो living organism है मैराइन है। ये क्या पाया जाता है, क्या है बिटवीन the और या अंडर the stone पाया जाता है। और ये living organism जो, जो लो टाइड वाले जो रीजन्स होते हैं वहाँ पाया जाता है। और ये फीड करते हैं स्पॉन्जेस के ऊपर, यानी स्पॉन्जेस को ये खाते हैं। अगर हम डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो ये कॉस्मोपॉलिटन है, यानी ऑल ओवर द वर्ल्ड ये डिस्ट्रीब्यूटेड है। जैसे कि हम पहले ही कह चुके हैं कि इसे हम कॉमनली sea lemon कहते हैं, क्योंकि अगर हम इसका शेप देखें तो ये लेमन की तरह दिखाई देता है। जो हमारा एडल्ट होता है विदाउट शेल होता है। जो इसका हेड वाला जो रीजन होता है, यहाँ पे हेड वाले रीजन में एक रिटेक्टाइल या टेंटिकल्स प्रेजेंट होते हैं। इन टेंटिकल्स को हम Rhinophores भी कहते हैं या राइनोफोरा भी बोल देते हैं। और इन टेंटिकल्स के चारों तरफ क्या होता है, कैलकेरस स्पाइकुल्स प्रेजेंट होता है। इसे एक बार हम पिक्चर में समझ लेते हैं। आप जो ये स्ट्रक्चर देख रहे हैं एंटीरियर रीजन के पास, ये जो स्ट्रक्चर है, इस स्ट्रक्चर को हम राइनोफोरा कहते हैं या टेंटिकल्स कहते हैं या Rhinophores कह देते हैं। ये एंटीरियर रीजन में प्रेजेंट होता है। अब जो इसका जो डोर्सल जो साइड होता है, डोर्सल साइड में क्या होता है कि कुछ डिप्रेशन प्रेजेंट होते हैं जिसको ट्यूबरकल्स कहते हैं। ट्यूबरकल्स अगर हम इसे पिक्चर में देखें तो आपको ये जो स्मॉल स्मॉल स्ट्रक्चर या डिप्रेशन आपको दिखाई दे रहा है इसके डोर्सल वाले रीजन में, इसको ट्यूबरकल्स कहते हैं हम लोग।
इसके बाद जो इसका वेंट्रल वाला जो रीजन होता है, इस वेंट्रल रीजन में माउथ प्रेजेंट होता है, हेड प्रेजेंट होता है और हमारा टेंटिकल्स प्रेजेंट होता है। और जो मेंटल होता है, ये मेंटल क्या होते हैं, पिगमेंटेड होते हैं और इसमें क्या होता है, कैल्केरस स्पिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं। इसका जो डॉर्सल रीजन है वहाँ एनस प्रेजेंट होता है और एनस क्या होता है, सराउंडेड होता है रिस्पायरेटरी ऑर्गन से। इसको हम कहते हैं Branchia. इसे एक बार पिक्चर से समझ लेते हैं। ये जो आपको सेंटर पे ये वाला जो रीजन दिखाई दे रहा है, इसको हम एनस कह देते हैं और एनस के चारों तरफ क्या होते हैं, ये इस तरीके से स्ट्रक्चर बना हुआ होता है। इस स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं, Branchia कहते हैं, जो कि एक रिस्पायरेटरी ऑर्गन है जिसके थ्रू ये रिस्पायर करता है। और जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है ये हमारा हर्माफ्रोडाइट है, living organism. अब हमारा जो नेक्स्ट living organism है इसे हम Unio कहते हैं। Unio को हम commonly fresh water, fresh water mussels भी कहते हैं, भी बोलते हैं। अगर हम इसका क्लासिफिकेशन करें तो जो फाइलम है हमारा ये मोलस्का है और मोलस्का क्या होते हैं, सॉफ्ट बॉडी living organism होते हैं जो कि अनसेगमेंटेड होते हैं, शेल प्रेजेंट है, फुट प्रेजेंट है हमारा। क्लास क्या है, ये प्लेसीपोडा है और प्लेसीपोडा को वाइवॉल्व सेल भी कहा जाता है। वाइवॉल्व इसलिए कहा जाता है कि इस जो क्लास में क्या होता है, टू शेल प्रेजेंट होता है हमारा, टू शेल प्रेजेंट होता है। जीनस हमारा Unio है। अगर हम हैबिट और हैबिटेट की अगर बात करें, जो Unio कॉमनली जो पाया जाता है ये फ्रेश वाटर पॉन्ड में पाया जाता है या लेक में पाया जाता है या स्ट्रीम में पाया जाता है। और ये ज़्यादातर क्या होते हैं, बरीड होते हैं, कहाँ, मड के अंदर। अगर हम डिस्ट्रीब्यूशन की अगर हम बात करें तो ये इंडिया में पाया जाता है, यूरोप में पाया जाता है, यूएसए में पाया जाता है, एटसेट्रा और भी रीजन में ये पाए जाते हैं। जैसे कि हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं कि इसको हम कॉमनली म्यूजल या Clam कहते हैं। अगर इसका एंटीरियर साइड अगर हम बॉडी को देखें तो वो रफली और ओवल होता है और क्या होता है कि जो इसका पोस्टीरियर जो एंड होता है वो स्लाइटली क्या होता है, नैरो होता है। और इसका जो साइज होता है फाइव से क्या है टेन सेंटीमीटर क्या होती है, लेंथ होती है। ये इसे एक बार पिक्चर से समझ लेते हैं। ये जो रीज़न आपको दिखाई दे रहा है, इतना जो रीज़न आपको दिखाई दे रहा है, तो ये हमारा क्या हो गया, एंटीरियर रीजन है, एंटीरियर रीजन है। और एंटीरियर रीजन हमारा कैसा होता है, ये होता है हमारा ओवल होता है। और ये वाला जो रीजन है हमको जो दिखाई दे रहा है ये हमारा पोस्टीरियर रीजन है, पोस्टीरियर रीजन है। और पोस्टीरियर रीजन हमने कहा कि ये क्या होता है, स्लाइटली नैरो होता है, नैरो होता है।
अब जो living organism का जो सॉफ्ट बॉडी होता है Unio का, वो कंप्लीटली हार्ड जो कैल्केरस जो शेल होता है उसके अंदर होता है। और ये जो दो टाइप का सेल पाया जाता है, जो अपर जो सेल होता है यानी ऊपर का जो शेल होता है उसको Right valve कहते हैं, और जो नीचे का जो शेल होता है उसको हम क्या कहते हैं, Left valve कहते हैं। आइए इसे एक बार पिक्चर से समझ लेते हैं। तो ये आपको ऊपर का जो शेल दिखाई दे रहा है इसे Right valve कहते हैं, और जो नीचे का शेल दिखाई दे रहा है इसको Left Valve कहते हैं। अब इन्हीं दोनों जो शेल होते हैं इसमें क्या होता है, एक स्वेलिंग वाला जो रीजन होता है जिसको हम अम्बो कहते हैं। तो ये जो स्वेलिंग वाला जो रीजन है ये अम्बो है, ये स्वेलिंग वाला जो रीजन है ये अम्बो है। अब शेल में ही हमारा क्या है कि कई सारे लाइन हमें दिखाई देते हैं, इस तरीके से लाइन दिखाई देता है जो आपको दिखाई दे रहा है पिक्चर में। इन लाइन को हम लोग क्या कहते हैं, ग्रोथ लाइंस कहते हैं। अब जो इसका सिलोम होता है साइजोसिलो सिलोइक होता है। साइजोसिलोइक का मतलब होता है कि ये क्या होता है, मीजोडर्म की क्या है, स्प्लिटिंग से बना हुआ होता है इसका सिलोम। और जो सिलोम होता है ये रिड्यूस्ड हो जाता है पेयर ऑफ कैविटीज पे, जैसे कि किडनी, गोनाड्स और पेरिकार्डियम, जिसके अंदर इनक्लोज होता है हमारा हार्ट। अब ये जो living organism होते हैं इसके पास दो ओपनिंग होती है। एक ओपनिंग को कहते हैं Exhalant siphon. Exhalant siphon का मतलब होता है जिससे हमारा जो वाटर होता है एच टू ओ, ये क्या होता है, बाहर निकलता है, तो हम इसे कहते हैं आउट, वाटर बाहर निकलता है। जो दूसरी ओपनिंग होती है जिसे हम Inhalant siphon कहते हैं, इसे कह, जहां से हमारा जो वाटर है वो क्या होता है, इंटर करता है, इंटर करता है, इसको Inhalant siphon कहते हैं। जो सेक्सेस है हमारा वो सेपरेट है, हमारा सेक्सेस क्या है, सेपरेट है। अब नेक्स्ट जो living organism है हमारा ये Patella है, जिसको हम True limpet कहते हैं। लैम्पिट कहने का मतलब है जो इसका शेल है हमारा, वो शेल क्या है, शील्ड टाइप का है, इसीलिए हम इसको लैम्पिट कहते हैं। अगर हम क्लासिफिकेशन देखें तो फाइलम हमारा क्या है, मोलस्का है। बॉडी क्या है, सॉफ्ट बॉडी है, अनसेगमेंटेड है, शेल प्रेजेंट है, फुट प्रेजेंट है हमारा। अगर क्लास को देखें तो क्लास हमारा गैस्ट्रोपोडा है। गैस्ट्रोपोडा में जो विसरल मास होता है वो ट्विस्टेड होता है, और ट्विस्टेड कितने डिग्री में होता है, 180 डिग्री में ये ट्विस्टेड होता है। जीनस हमारा Patella है, जिसको हम True limpet कह देते हैं।
अगर हम हैबिट और हैबिटेट की अगर हम बात करें तो ये ज़्यादातर क्या होता है, रॉकी जो बीचेस होते हैं वहाँ पाया जाता है और ये फीड करता है जो स्मॉल सीवीड्स होते हैं या मैराइन वेजिटेशन पे ये फीड करता है। और जो डिस्ट्रीब्यूशन की अगर हम बात करें तो ये पैसिफिक अटलांटिक जो कोस्ट होता है वहाँ पाया जाता है, यूरोप और यूएसए में भी पाया जाता है। जैसे कि हम डिस्कस कर चुके हैं कि इसको हम क्या कहते हैं, True limpet कह देते हैं। अगर इसका जो डायमीटर है वो सेवन सेंटीमीटर इसका डायमीटर है और क्या है इसका हाइट हमारा थ्री सेंटीमीटर इसका हाइट है। अगर इसका शेल का जो शेप देखें वो कॉनिकल होता है शेप। अगर हम इसे पिक्चर में एक बार देख लेते हैं, जो ये आपको रीजन दिखाई दे रहा है ये हमारा वेंट्रल रीजन है, वेंट्रल रीजन, ये हमारा डॉर्सल रीजन है। तो अब आपको यहाँ देख रहे दिखाई दे रहा होगा कि अगर ये जो शेल है इसका अगर शेप देखें तो शेप कैसा है हमारा, कॉनिकल इसका शेप है, कॉनिकल इसका शेप है। अब जो सेंटर वाला जो रीजन है, ये वाला जो आपको रीजन दिखाई दे रहा है, तो इस रीजन को हम लोग कहते हैं Apex रीजन कह देते हैं। इसके बाद इसमें हम लोगों को क्या है, ग्रोथ लाइंस भी दिखाई देते हैं। तो ग्रोथ लाइंस इस तरीके से दिखाई देता है, तो इसे हम ग्रोथ लाइंस कहते हैं। अब जो हेड होता है हमारा, इसमें टू सेंसरी क्या है, टेंटिकल्स प्रेजेंट है। तो इसे एक बार पिक्चर से समझ लेते हैं। तो ये हमारा ये वाला जो रीजन है ये हमारा हेड रीजन है, इसे हम हेड रीजन कह रहे हैं। हेड रीजन में ये वाला जो रीजन है हमारा ये माउथ है और माउथ रीजन है। तो अब हेड वाले रीजन में दो स्ट्रक्चर पाए जाते हैं, ये स्ट्रक्चर और एक ये स्ट्रक्चर पाया जाता है जिसको हम टेंटिकल्स कहते हैं। जो इनसाइड the जो लैम्पेट है, लैम्पेट यानी हम शेल की हम बात कर रहे हैं, इसके अंदर फुट प्रेजेंट होता है जो कि अटैचिंग में हेल्प करता है रॉक के साथ। अब जो Patella है तो इसको हम True limpet कहते हैं। अब इसकी जो बॉडी होती है, जैसे हम डिस्कस कर चुके हैं, सॉफ्ट होता है, अनसेगमेंटेड होता है, बायलेटरली सिमेट्रिकल होता है और बॉडी जो डिविजिबल होता है हेड, फुट, मेंटल और विसरल मास में ये डिविजिबल होता है। अब हमारा जो नेक्स्ट living organism है इसको Pinctada बोलते हैं और इसको कॉमनली Indian Pearl oyster कहा जाता है, क्योंकि ये जो है इससे पर्ल का फॉर्मेशन होता है, या ये जो ऑयस्टर है यानी Pinctada, तो ये पर्ल का फॉर्मेशन करता है।
अगर हम क्लासिफिकेशन को देखें तो फाइलम हमारा मोलस्का है, जिसकी बॉडी क्या होती है, सॉफ्ट होती है, अनसेगमेंटेड है, शेल प्रेजेंट है, फुट प्रेजेंट है। क्लास हमारा क्या है, प्लेसीपोडा है, जिसके बाइवॉल्व शेल प्रेजेंट होता है, यानी हम कहते हैं टू क्या है इसमें शेल प्रेजेंट है हमारा। Pinctada को हम जैसे डिस्कस कर चुके हैं कि Indian Pearl oyster कहा जाता है। अगर हैबिट और हैबिटेट की अगर हम बात करें, Pinctada जनरली क्या है, गल्फ ऑफ कैलिफोर्निया और वेस्ट इंडिया में पाया जाता है। अगर डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो ये कॉस्मोपॉलिटन इसकी डिस्ट्रीब्यूशन है, बट ये कोल्ड जोन्स में नहीं पाया जाता है। अब जो स्पीसीज होते हैं बहुत ही स्मॉल होता है और ये क्या होता है, थ्री से फोर इंचेस इसका जो डायमीटर होता है। और जो शेल होता है हमारा ये ग्रेस या ग्रीनिश येलो होता है और ये हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं कि ये पर्ल का फॉर्मेशन करता है। जो शेल है ये शेल को हम जैसे वॉल्व्स कहते हैं तो ये अनइक्वल होते हैं। और जो जितने भी Pinctada के जो स्पीसीज होते हैं, ये Pinctada स्पीसीज क्या होते हैं, डिफरेंट क्या होते हैं, साइज और कलर के पर्ल का फॉर्मेशन करते हैं। यानी कहने का मतलब है जो पर्ल का जो साइज है और कलर है वो डिफरेंट स्पीसीज के साइज और कलर और जो क्या होता है नेक्रे जो प्रेजेंट होता है उसके कलर पे डिपेंड करता है हमारा। नेक्स्ट जो living organism है इसको हम Sepia बोलते हैं। Sepia को हम कॉमनली Cuttlefish बोलते हैं। अगर हम क्लासिफिकेशन करें इसका तो फाइलम हमारा मोलस्का है, बॉडी क्या है, सॉफ्ट है, अनसेगमेंटेड है, शेल प्रेजेंट है, फुट प्रेजेंट है हमारा। क्लास हमारा सिफेलोपोडा है। सिफेलोपोडा में क्या है, वेल डेवलप्ड आई प्रेजेंट होता है और जो रेडुला और फुट क्या होते हैं हेड में प्रेजेंट होता है हमारा। जीनस इसका Sepia है जिसको हम Cuttlefish बोलते हैं। अगर हम हैबिट और हैबिटेट की अगर हम बात करें तो ये मेराइन living organism है और बॉटम ड्वेलर है और ये नॉक्टर्नल है और फीड करता है क्रैब्स पे, फिश पे और जो स्मॉल जो मोलस्का होते हैं उन पे फीड करता है। अगर डिस्ट्रीब्यूशन की अगर हम बात करें तो ये कॉस्मोपॉलिटन इसका डिस्ट्रीब्यूशन है। अब जैसे हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, कॉमनली हम इसको क्या है, Cuttlefish बोलते हैं। बॉडी इसकी क्या है, डिवाइडेड होती है हेड, कॉलर और ट्रंक रीजन में। ट्रंक रीजन में क्या है हमारा विसरल हम्प प्रेजेंट होता है। तो एक बार पिक्चर से हम लोग समझ लेते हैं।
ये जो आपको रीजन दिखाई दे रहा है कि इतना जो रीजन दिखाई दे रहा है ये हमारा हेड रीजन है। हेड रीजन में क्या है, आई हमारा प्रेजेंट है। ये वाला जो रीजन आपको दिखाई दे रहा है, ये जिसे मैं डार्क कर रहा हूँ, तो ये रीजन है, ये हमारा कॉलर रीजन है यानी नेक रीजन है। और ये वाला जो रीजन है आपको दिखाई दे रहा है, ये रीजन हमारा ट्रंक रीजन है। तो ट्रंक रीजन है, ट्रंक रीजन है। और ट्रंक रीजन में हम जैसे कि कह चुके हैं कि क्या प्रेजेंट होता है हमारा, विसरल, विसरल हम्प प्रेजेंट होता है हमारा। अब ये जो आ, हमने कहा कि जो आ, आ, क्या कहते हैं कि ट्रंक वाले रीजन में हमारा विसरल क्या है कि हम्प प्रेजेंट होता है। अब जो इसका हेड वाला जो रीजन है इसमें टेन क्या है, ओरल आर्म्स प्रेजेंट है। अगर हम अगर काउंट करने लगे तो ये वन टू, इसके अलावा ये जो है टोटल ये एट है, यानी टोटल क्या है हमारा टेन ओरल आर्म्स होते हैं, जिसमें से टू जो आर्म्स होते हैं वो एलोंगेटेड होते हैं, लार्ज होते हैं, जैसे कि आपको ये दिखाई दे रहा है वन और टू जिस आपको दिखाई दे रहा है ये एलोंगेटेड है। बाकी जो आर्म्स होते हैं एट आर्म्स ये स्मॉल होते हैं, और दोनों ही जो लार्ज और जो एट आर्म्स है, टू एलोंगेटेड आर्म्स और टू सॉरी एट स्मॉल जो आर्म्स होते हैं उनमें हमारा क्या है सकर्स प्रेजेंट है। तो ये आपको दिखाई दे रहा है कि ये जो स्ट्रक्चर्स आपको दिखाई दे रहे हैं ये स्ट्रक्चर्स क्या होते हैं, सकर्स कहलाते हैं। ये तो सभी में प्रेजेंट है। इन living organism में क्रोमेटोफोर्स प्रेजेंट होता है और इंक ग्लैंड प्रेजेंट होता है हमारा। और इसको एज अ फूड क्या है कई सारे डिफरेंट कंट्रीज में यूज़ किया जाता है। Sepia का जो इंक होता है उसका एक मेडिसिनल वैल्यू होता है, एज अ मेडिसिन यूज़ करते हैं कई सारे कंट्रीज में। अब हमारा जो लास्ट living organism है इसको हम Nautilus बोलते हैं या पियरली क्या है Nautilus बोल देते हैं। अगर हम इसका क्लासिफिकेशन करें तो फाइलम हमारा मोलस्का है, बॉडी क्या है हमारी सॉफ्ट बॉडी है, अनसेगमेंटेड है, शेल प्रेजेंट है, फुट प्रेजेंट है हमारा। क्लास सिफेलोपोडा है और वेल डेवलप्ड क्या होता है आई प्रेजेंट होता है, रेडुला फुट क्या है ये हेड वाले रीजन में प्रेजेंट होता है। जीनस को नेटुला Nautilus है और इसको हम पियरली नेटुलस भी बोलते हैं। अगर हम हैबिट और हैबिटेट की अगर हम बात करें, ये मैराइन वाटर में पाया जाता है, क्रॉलिंग करता है, बॉटम ड्वेलर है और नॉक्टर्नल है, फीड करता है क्रैब्स पे और शेल फिश पे ये फीड करता है। इसका डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, कॉस्मोपॉलिटन इसका डिस्ट्रीब्यूशन है।
अब जैसे कि हम डिस्कस कर चुके हैं कि इसे हम कॉमनली क्या है, Pearly nautilus हम बोलते हैं। जो शेल होता है इसका क्या होता है, स्पाइरली क्या होता है, कॉइल होता है एक ही प्लेन में, और जो इसका साइज होता है 25 सेंटीमीटर इसका बॉडी होता है, और जो बॉडी होता है इसी सेल के इनसाइड में प्रेजेंट होता है, और इंटरनली जो शेल होता है वो इंटरनली डिवाइडेड होता है वेरियस चैम्बर में, और ये सेप्टा से क्या होते हैं, सेपरेट होते हैं, और सेप्टा इसमें परफोरेटेड होता है। इसे एक बार पिक्चर से समझ लेते हैं। आप देख रहे हैं कि ये जो शेल है तो एक ही प्लेन में क्या है, आप देख रहे हैं कि एक ही प्लेन में ये इस तरीके से कॉइल है, और ये क्या है कि जो हमारा है कई सारे चैम्बर पाए जाते हैं। तो आप इसे, ये जो इस रीजन आपको दिखाई दे रहा है ये सब क्या है, चैम्बर है। तो ये चैम्बर है, और चैम्बर क्या होता है, ये सेप्टा से क्या होता है, सेपरेट होता है। तो ये हमारा सेप्टा है। सेप्टा पे आपको ये जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, तो ये जितने भी स्ट्रक्चर्स दिखाई दे रहे हैं इसे सेप्टल नेक्स कहा जाता है। और अगर इसका हेड वाला रीजन देखें तो हेड वाले रीजन में क्या है, टेंटिकल्स प्रेजेंट होता है हमारा, तो टेंटिकल्स प्रेजेंट होता है, और जो इनसाइड the जो चैम्बर्स होते हैं बॉडी हमारी प्रेजेंट होती है। कुछ जो चैम्बर्स होते हैं वो क्या होते हैं, एम्प्टी होती है, और उसमें क्या होता है, गैस क्या होता है, फिल्ड होता है, क्योंकि इस सेप्टा के थ्रू क्या है, गैस इन एम्प्टी चैम्बर्स में पहुंच जाता है, जो कि फ्लोट करने में इसको हेल्प करता है। सेक्सेस क्या होते हैं, सेपरेट होते हैं, इंक ग्लैंड और क्रोमेटोफोर्स क्या होते हैं, इसमें एब्सेंट होते हैं। आज हमने जो यहाँ पे डिस्कस किया अपने वाले लेक्चर में, 6 जो मोलस्का के living organism को हमने डिस्कस किया, उसका जो हमने क्या है क्लासिफिकेशन भी किया है। I hope आप सभी को ये लेक्चर समझ में आया होगा। Thank you.